गुड मॉर्निंग बच्चो लाउड़ान एप आट साला डीसी वाई रामगर्ण में आपका स्वागत है हम लोग सात्मीक अच्छा के विशे हिंदी को पढ़ रहे थे और बहुत पहले भी हम लोगों ने कापी वीडियो बना लिये हैं उमिर आप लोगों ने उस वीडियो को देखा होगा आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं विशे हिंदी के अंतरगर उसका नाम है कविता बीज और उसके कवी का नाम है स्मित्रा नंदन पर बच्चो इस कविता में बीज के बारे में बताया गया है जिस बीज के अंदर एक विशा पेडशिपा होता है उसके बार अंधकार डूबा है उसमें एक बीच, वह खो न गया मिट्टी न बना को दो सरसो से छुद्र चेज, वह छोटे उर में छिपे हुए है डाल पात सकंध मूल, गहरी हरितिमा की संस्रिती बहुरूप रंगफल और फूल, मिट्टी का गहरा अंधकार डूबा है उसमें एक बीच, हम सभी जामते हैं कि बीच को दबाया जाता है, मिट्टी के अंदर पानी वगरा दिया जाता है, दब जाकर उसे पौधा निकलता है, लेकिन कवियां कहना चाहरे हैं कि मिट्टी के गहरे अंधकार में एक बीच को दूबा हुआ है, वह खो न गया मिट्टी न बना, वह गहरी मिट्टी के अंधकार में डूमने के बावजूद न वक्त होया और नहीं मिट्टी के साथ मिट्टी बना, गोदो सरसों से चुद्र चीज उसके दाने कोदो और सरसों के समान काफी छोटे हैं चुद्र मतलब बहुत छोटा काफी छोटी है औरुमीर आप जान गये हुए कि हम बर्गत के व्रियरपीच के बर्गत का विशाल ढाल उसके पते और असकंद उसकी शाखाएं फल उसके सारे कुछ वाद उस चोटे से बीज में छिपा करके रखे हुए है गहरी हरितिमा की संस्रिती पहुरूप रंगफल और फूल जिस बर्गर रिच से चारों तरफ हर्याली हर्याली नजर आती है वह शेतलता प्रदान करती है और काफी लोगों के कुला फानुवित करती है तो उस छोटे से बीच के अंदर वो सारी चीज़े छिपी होती है वह मुठी में बंद की वट के पादप का महाकार वह भी अपनी मुठी में बंद के उबए है वट मतलब यहां पर है बर्गर के लिए और पादप मतलब पेड़ पादे के लिए तो अब बर्गर का पेड़ को वह का महाकार वह अपने छोटे से हिर्दे के अंदर छिपाए हु जैसे संपूर्ण सागर समाया हुआ है जैसे एक बीच के अंदर वह पूरा अपना संसार, पूरा एक विशाल बिच शप्र शिपाया रहता है। उसी तरह से अठीक उसी प्रकार जिस प्रकार एक बुल में सागर शिपा हुआ है। मनुश्य के हिर्दय भी सर्सों की भाती होता है। मनुश्य में भी अपार संभावनाया रहती है। जरूरत होती है कि समय आने पर उनको भारने की निखारने की और सारे संसार को लाभानवीत करने की। कोई में यहाई संसार चोटे से बीज में चीपा है वैसे हमारे अंदर भी संभाव मिलाव मिला मिल करके नहीं होता है मिट्टी के साथ मिपरिवर्ति करता है अगले वीडियों समसार के सामने प्रस्तुत करना होता है नहीं समयरी है और अगले वीडियो में हम इसके प्रश्मत्र के साथ फिर से एक साथ मिलेंगे तब तक के लिए आज का वीडियो में ही सवाप्त करते हैं धन्यवाद